हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। जियोपॉलिटिक्स में एक फ्रेज का इस्तेमाल बार-बार किया जाता है और वो फ्रेज कुछ इस तरीके से है कि there is no permanent friend और एनिमी, ओनली परमानेंट इंटरेस्ट। और ये फ्रेज मल्टीपल टाइम्स सही भी साबित हुआ है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम रिसेंट का एग्जाम्पल लें Israel और ईरान के कॉन्फ्लिक्ट का, तो हमें मालूम पड़ता है कि वैसे देश जिनसे ये उम्मीद था कि वो Israel के खिलाफ स्टेटमेंट देंगे, वो सारे के सारे देश बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहे हैं Israel को। ये वही सारे देश है जो अपने आप को मुस्लिम वर्ल्ड में एज एन लीडर प्रेजेंट करना चाहते हैं। उसमें से एक और प्रोमिनेंट देश है Pakistan. Pakistan इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि Pakistan इकलौता मुस्लिम कंट्रीज में देश है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है, इसलिए भी Pakistan का जो एक्शन है वो नोटिसेबल है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर क्यों Pakistan न्यूट्रल ना रह के वो Israel को सपोर्ट कर रहा है, कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। वैसे तो किसी भी एक वीडियो में सारे पॉइंट्स को कवर कर पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, इसलिए हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से समझेंगे कि क्यों Pakistan बढ़ चढ़कर सपोर्ट कर रहा है Israel को, और खास करके हम भारतीयों को ऐसा लगता है कि Israel भारत का एक बेस्ट फ्रेंड है। तो मुझे उम्मीद है कि जो उनका दिमाग में भ्रम है वो कम से कम टूट जाएगा। ये आर्टिकल आप देख सकते हैं नवंबर 2023 का, जहां पे ये बताया जा रहा है कि Pakistan Israel को 155 mm शेल्स देता है। क्यों? क्योंकि ये वही टाइम पीरियड है या इनफैक्ट अभी भी यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर चल रहा है, और 7 अक्टूबर 2023 से Israel और हमास के बीच में भी कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाता है। तो पहले तो ये था कि बहुत सारे जो वेस्टर्न कंट्रीज थे वो बढ़ चढ़कर यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे थे, लेकिन वहीं जब से Israel और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू होता है तो वो सारे देश अब बढ़ चढ़कर सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं Israel को। तो उसी में Pakistan ने भी यूएस के कहने पे Israel को वेपन्स दिए। ये वही Pakistan है जो ऑफिशियली Israel को एज एन कंट्री रिकॉग्नाइज नहीं करता है और अपने पासपोर्ट में ये बात को बहुत साफ-साफ लिखता है। और अगर हम दूसरा एग्जाम्पल देखें तो ये आर्टिकल है नवंबर 14 2023 का, जहां पे Pakistan 364 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स का वेपन बेचता है यूक्रेन को। इसके पीछे प्राइमरीली दो वजह हैं। एक तो सबसे पहला बात कि Pakistan ऑलमोस्ट एक बैंकरप्ट देश है और इनके पास करने के लिए कोई बिजनेस नहीं है, तो इनका जो पूरा देश है वो चल ही रहा लोन के पैसे पे, क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर में है, Israel और हमास के बीच में बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि वॉर लाइक सिचुएशन है, तो कहीं पे भी वॉर हो तो एक चीज का डिमांड तो बढ़ता ही बढ़ता है, वो है वेपन का। और क्योंकि इस वक्त Pakistan किसी भी देश के साथ वॉर या वॉर लाइक सिचुएशन में नहीं है, तो इनके पास स्टॉक बचे हुए हैं। दो आर्टिकल्स जो मैंने अभी एग्जाम्पल के तौर पे कोट किया, उसमें से पहला आर्टिकल ये बता रहा था कि Pakistan Israel को वेपन दिया, वहीं दूसरा आर्टिकल ये बता रहा था कि Pakistan ने यूक्रेन को वेपन बेचा। और Pakistan किसके कहने पे इन दोनों देशों को वेपन दिया, तो कहीं ना कहीं वो यूएस ही है। तो इससे हम इंडियंस को एक बात और मालूम पड़ता है कि कुछ भी हो जाए यूएस हर वक्त क्लोज रहेगा Pakistan का। एज अ रिजल्ट हमें बहुत हद तक रशिया के क्लोज रहना ही पड़ेगा। अब सवाल दिमाग में ये आ सकता है कि आखिर में Pakistan यूक्रेन को या Israel को वेपन क्यों दिया, क्योंकि ये जो एक्शन लिया गया था ये Pakistan की सरकार के द्वारा लिया गया था। वहीं जो कॉमन पाकिस्तानीज हैं उनको ये लगता है कि Israel एक अच्छा देश नहीं है क्योंकि उनके द्वारा मल्टीपल अटैक्स या मल्टीपल रेड्स किए जाते हैं पैलेस्टीन में। तो डेफिनेटली कोई ना कोई तो वजह होगा जिसके कारण Pakistan यूएस के कहने पे वेपन्स दिया। तो ये आप देख सकते हैं पिछले साल जून के महीने का आर्टिकल जहां पे आईएमएफ अप्रूव करता है तीन बिलियन बेल आउट पैकेज Pakistan को। अब Pakistan के पास खुद की कोई इकॉनमी नहीं है, Pakistan के पास खुद का कोई बिजनेस नहीं है, Pakistan सर से लेके पैर तक डूबा हुआ है कर्ज में। और ये भी बहुत बड़ा वजह है कि क्यों Pakistan का अपना कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं है। और Pakistan हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक एज अ फुटबॉल काम करता है। कभी यूएस उसे किक मारता है अपने हिसाब से, कभी कुछ और वेस्टर्न कंट्रीज उसको, उसको अपने हिसाब से किक मारते हैं और बदले में इनको कुछ पैसे या बेल आउट पैकेजेस इनको मिल जाते हैं। वहीं अगर हम रिसेंट आर्टिकल को रेफर करें, यानी कि एटीन्थ अप्रैल का अगर हम आर्टिकल को रेफर करें जहां पे आईएमएफ दोबारा Pakistan को लोन दे रहा है, तो एक जो बहुत ही कॉमन सेंस हमें कहता है वो ये कहता है कि आखिर में आईएमएफ Pakistan को इतना लोन किस बेसिस पे देगा और आखिर में Pakistan पे आईएमएफ इतना मेहरबान क्यों है। कहीं से ये Pakistan में कोई भी एक ऐसा एक्शन नहीं है जिसको कि देख के ये कहा जा सकता है कि Pakistan टूवर्ड्स इंप्रूवमेंट बढ़ रहा है। तो अगर हम कंक्लूड करें तो सिर्फ और सिर्फ Pakistan को लोन चाहिए और उस लोन को लेने के लिए Pakistan कभी यूक्रेन को वेपन्स बेच रहा, कभी Israel को वेपन्स बेच रहा, और इसके पीछे का जो एक जो सूत्रधार है या खिलाड़ी है वो है यूएसए। तो इसमें हम यूएस को भी ब्लेम नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर आपके देश का कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं है या आप नहीं बना पाए हैं तो सिर्फ आप ही रिस्पॉन्सिबल हैं उसके लिए। बीते कुछ सालों में कुछ गिनती के ही ऐसे देश है जो बढ़ चढ़कर Israel के खिलाफ वो खड़ा हुआ है। एक तो नो डाउट कि 1979 के इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद ईरान सबसे बड़ा थ्रेट है Israel के लिए, उसके बाद टर्की है। यही दो देश ऐसे मुस्लिम कंट्रीज हैं जो ओपनली चैलेंज करते हैं Israel को, या यूं कह ले कि यही दो देश है जो थ्रेट हैं Israel के लिए। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करें सऊदी अरेबिया, यूएई, जॉर्डन या कतर, ये सारे देश बहुत ही क्लोज है यूएसए का। अगर आप यूएस के क्लोज में हैं तो कहीं ना कहीं आप Israel के भी क्लोज में हैं। 1969 में एक ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जाता है जिसका नाम है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ Islamic Cooperation. जैसा कि नाम से ही मालूम पड़ रहा है ये एक ग्रुप है इस, और इसमें वैसे ही कंट्रीज हैं जिसने ऑफिशियली ये डिक्लेयर कर दिया है कि उनका स्टेट रिलीजन इस्लाम है या तो उनके देश में बहुत सिग्निफिकेंट नंबर ऑफ मुस्लिम्स रहते हैं। तो जब भी आप Organization of Islamic Cooperation का मीटिंग को देखेंगे तो इनके जो मीटिंग का एजेंडाज होता है उसको देख के ऐसा लगेगा कि ये बहुत बड़े एक रिफॉर्मिस्ट ग्रुप हैं जो कि मुस्लिम कंट्रीज के लिए कुछ बढ़ चढ़कर करना चाहते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जब आप इनका रियलिटी चेक करेंगे तो मालूम पड़ेगा कि इनके जो वर्ड्स हैं वो मैच नहीं करते हैं इनके एक्शन के साथ में। तो एक चीज तो यहां से हमें बिल्कुल समझ में आ जाता है कि Pakistan as a nuclear country ये कहीं से भी Israel के लिए थ्रेट नहीं है। वहीं दूसरी तरफ आप एक सिचुएशन इमेजिन करें जहां पे अगर भारत न्यूक्लियर कैपेबल नहीं होता तो शायद हमें जितना रिस्पेक्ट आज मिलता इतना रिस्पेक्ट हमें कभी नहीं मिलता। वहीं अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट 1979 में ही यूएस को ये मालूम पड़ चुका था कि Pakistan nuclear वेपन डेवलप कर रहा है। अगर यूएस को ये मालूम पड़ा था तो कहीं ना कहीं Israel और बहुत सारे जो वेस्टर्न कंट्रीज थे उनको भी ये मालूम था कि Pakistan न्यूक्लियर वेपन को डेवलप कर रहा है। लेकिन हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक यूएसए या और भी वेस्टर्न कंट्रीज ने बढ़ चढ़कर Pakistan का न्यूक्लियर प्रोग्राम को वो सपोर्ट किए। वहीं दूसरी तरफ जब भारत न्यूक्लियर वेपन बनाता है तो हमारे ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए जाते हैं। Pakistan सक्सेसफुली 1998 में अपने आप को न्यूक्लियर पावर कंट्री डिक्लेयर कर दिया था। कहने का मतलब है कि 1979 से लेकर 1998 तक यूएस या यूएस के अलायंस के पास सफिशिएंट वक्त था जहां पे ये Pakistan का न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोक सकते थे। लेकिन वहीं दूसरी तरफ इन लोगों ने ये चूज किया कि Pakistan का न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोका नहीं जाएगा, लेकिन वहीं दूसरी तरफ ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको रोका जा रहा है और इनके हिसाब से साउथ कोरिया, रशिया ये सारे देश एग्रेसर हैं। तो अगेन जियोपॉलिटिक्स में सिर्फ और सिर्फ जो स्ट्रॉन्गर कंट्रीज होते हैं वो अपना ही एजेंडा को फैलाते हैं और रखते हैं। और ये सारे आर्टिकल्स या इन सब के जैसे जो आर्टिकल्स होते हैं वो हम भारतीयों को पढ़ना बेहद ज़रूरी है ताकि हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स रहें और जब भी हम फैसला करें तो बहुत ही सोच समझ के फैसला करें। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.